विद्ध्यार्थी मित्रो स्वागत्चे मारी चैनल गुज्राती साहित्यमा आप सवने। साहित्य स्वरूप नी व्यक्ष्या फागु काव्यनु स्वरूप फागु काव्यना विवीद लक्षण नो उन्डान थी अब्यास करीशी। सव प्रतंतो प्रस्तावना मध्यकार मा हेम चंद्रा अचारिय सिद्ध्य हेम नी रचना थी जोवा जईये तो लगुकाव्य स्वरूप थी शरू करी मध्यकार ना अंतिम कवी दयरामनी घरिभियो सुधी जे साहित्य सर्जन थयू ते मुख्य पद्य प्रदान साहित्य नो परीचे आपने प्राप्त थाई छे तेथी आपने अहीं पद्यम प्रबन, रासरासो, फागू, पद्यवार्ता, आख्यान, गर्बो, घर्बी, पद, वगेरे काव्य प्रकारों आपने प्राप्त थाई छे जे समाज मा वसंत विलास जेवू चमक चमक थती चांदर ने जेवू सुन्दर ने भाव बीनी बानी मा रचायलू वसंत विलास फागू कावय मडी आवे छे, ते कावना लोकों नी रस वृत्ती केवा प्रकार्नी हचे, तेना दर्षन थाई शके छे सब प्रतंतों आपढे फागू शब्दणी वियुद्पत्ती जोईे, फागू शब्दनी वियुद्पत्ती फागण महिनाना संस्कूत शब्द फालगून उप रती उत्रियावी चे ए रिते फाल्गुन पची फागुन फागुन एम थयू छे एवू कहवाई छे परन्तो आ वित्पत्ती बाशा शास्त्रानी रिते बराबर न थी फाल्गु वसं के वसंत सव पर्थी फल्ग अने फर्ग्यू फागु ए रिते उत्री आवेलो छे फाल्गुनी नक्षत्र माटे संस्कूत कोशोमा फल्गुन शब्द सुच्वाएलो छे महाबरत अने हरीमंशमा फल्गु शब्द नदीना एक विशेश नाम तरीके आवेलो छे जोतिशना ग्रंतोमा फल्गु द्वीवचनमा वप्राएलो छे पाचरती एनो अर्थ सुन्दर के मनोहर एवो थयो छे फागु शब्द नी हजू पन केतलीक विवद्पत्ती आपवाम आवेली छे वसंत रूत्तू वाचक फल्ग माथीज आ अर्थ विस्तार सदायो छे होडीना असलील वाग व्यवार माटे फाग इतले फटानू शब्द प्रवे जायलो छे फाग शब्द फग्गु दूडेती शब्दनो परियाय छे एवू बयानी साहिब एक कहुँ छे संस्कृत प्राकृत्ती माडी अपब्रान समय सुधी मों कोईपन प्राचीन साहित्य मों फागु स्वरुपनी कृतियों क्यारे मरती न थी एव पर थी डॉक्टर के भी व्यास फग्गु शब्द देश्य मूनो छे एवू अनुमान करे छे फागु शब्द नी वित्पत्ती देशी नाम मालामा हेम चंद्रा अचारिय आमुजब आपे छे फग्गु वसंतो सवह और थात फागन महिनाना वसंतो सवना परियाय तरीके फग्गु शब्द प्रहय जायो हुआनो नीड़ देश थयो छे हवे आपड़े फागु काव्यानी व्यक्ख्या जोईले डॉक्तर केबी व्यास लखे छे आरम मा फागनू स्वरुफ सावाईक रितेज लोकोद्बव गीत नाटकनू हतु जे गवातु ने रमातु एमा ती क्रमे क्रमे फागु स्वरुफ विशेश खेडाता एमा संकूल प्रेवेशी अनि नुर्त्य तत्व बंध तत्व मात्र गे तत्व अविशिष्ट रहिऊ। वर्णवा मा आवे हतु तेने लिदे आ साहित्य स्वरुफ फागु नामे उडखातु अवे फागु कावियाना स्वरुफ लक्षणों मा जोईये तो दरेक साहित्य स्वरुफ मा जें मंगला चरन आवे छे मध्यकार ना एरिते आमा पन मंगला चरन आवे छे त्यार बाद वसंत वर्णन जे आनु मुख्य लक्षण चे के वसंत रूतुनु वर्णन होयाच छे केटला कवियोए वर्षया रूतुनु पण वर्णन कर्यु छे श्रूंगार नुव निरूपण मुख्य चे आमा कारण के युगलो ना श्रूंगार नुव निरूपण अने वसंत नुवणन आना विशिष्ट लक्षणों माती एक छे त्यार बाद युगलो नी दशा जे नव दमपत्ती होई एम नी दशा केवी थाई चे वसंत रूतुमा वर्शा रूतुमा एनुवणन आमा विशिष्ट रिते वणावाईलू छे फल शुरूती औने कवी परीचाई आमा पन मध्यकार ना दरेक साहित्या स्वरूपमा अन्ते फल शुरूती औने कवी परीचाई आपफ़ामा आवे छे एवी दिते या इन्या पन फल शुरूती नो उल्लेक मडे छे कवी परीचाई पन केटलीक वार कुरूती नी रचना समय क्यारे रचाई औने कया स्थडे गवाई औने कवी कोणे लखी एनो उल्लेक मडे केटलीक वार आपणने मडी आवे छे त्यार बाद आमा पात्र निरूपन पन एक विशिष्ट लक्षन चे केटलीक वार विशिष्ट पात्रो राजा राणी अथ्वा तो समाजना आम लोको पात्र तरीके आवे छे त्यार बाद गेय काव्य स्वरूप छे आने गाय पन शकाए छे दूहा छंद मा रचना करवामा आवे छे आनी अने आमा विविद रस्वनू निरूपन पन करवामा आवे छे आम फागू काव्य स्वरूप ना आतला विशिष्ट लक्षणों छे हवे एक एक लक्षण ने आपने उंडान थी चर्चा करिया मंगला चरन काव्य स्वरूप ना रंबे एम लुश्व सामान्यत है इश्ट देव के देवी नी स्तूति थी एक प्रकान नूं об मंगला चरन करवामा आवे छे जेम के वसंथ विलास मा सरश्वति नी स्तूति मंगला चरन करवामा आवेलू छे एतले के विद्या के ज्ञाननों महिमानों गान करवामा आवी छे भारतिय परंपरा मुझब दरेकने एक प्रतीक मां डाडी देवामा आवे छे एम ज्ञानने सरस्वती देवीना स्वरूपे पुझवामा आवे छे प्रतीक बनावेलू छे मित्रो हवे वसंत वर्णन वसंत वर्णन मा फागू काव्य स्वरूप मा बहु महत्वनु लक्षणे मा थयू वसंत वर्णन औने वसंत क्रीडानू रस बर निरूपन छे जैन कवियो पाचरती वसंत रूतिनी जग्या वर्ष्या रूतुनू वर्णन करुछे अने वर्ष्यामा थती क्रीडा पन फागु कावयमा निरूपी छे, परंद फागु वसंत रूतु साथे सविशे संक्रायलू कावया स्वरूप छे शुरूंगार रस्नु निरूपन फागु काव्य स्वरूपमा वसंत्रूतू निरूपन आवे एटले स्वाभाविक रितेज एमा शुरूंगार रस्नु निरूपन पन थाए शुरुंगार बन्ने प्रकारना संभोग औने विप्र लंब उबय प्रकारना निरूपाता हवे यूगलोनी दशा वसंत रूती ने पास्चाद भूमिकामा प्रेमोर्मीमा गरकाव युगलोनी बावर्मीनी अभिव्यक्ती औने रस्नो आविशकार फागु काव्यमा अनिवारिय पने होई छे अने तेथी जे प्रेमियोनी मन भावन वसंत रूतु विहरी हैयानी केवी दारों अने करूं दशा करी मुके ए बदू विगत्वार वनवानु होई छे विरहनीनी नारीनी वेदना फागु काव्यमा लाक्षणिक रिते निरुपाती होई छे काव्यना अंत्मा प्रवासेती पाछो फरेला प्रियतमनु आग्मन थतो नाइका ना वेशबुष्या प्रसादन औने प्रेम केलीनु निरुपान थाए छे फागु काव्यमा क्यारेक भ्रह्मनी अन्योक्ति द्वारा चातुर्यनु निरुपान थाए छे काव्या अरम्बे वीर अनियांते मिलन यह प्रकार न वस्तू संकल न फागू काव्यां मतहतू होई छे फल स्रूती फागू कावे ना अंत मा फल स्रूती आवे छे आ फल स्रूती अत्यन टुंकार मा आवती होई छे फागू कावे नो रचयता जेन होई तो अंते काइक भौतिक सुंदरी नी जग्याए मुक्तिर मनी के सैयम स्री साथे नो विर निरूपी निर्वेद अने त्यागने ओजस्वी बनावी उपमस नो बोद करे छे एव पन जुआ मडे छे कावे ना अंत मा सैयम अने शील नो महिमा पन केटलीकवा रजू थाई छे कवी परी चेये कावे ना अंते के पुष्पी का रचाती होई छे एमो नकल करनार क्यारे नकल करी रचना वर्ष नकल करयानू वर्ष वगे दिनी काइंक तुंकी नोद साथे समगर रचना पूरी थहली होई एवू सूचन करवाम आवे छे अने जो कवी होए ना तो कवी नो पन परीचेये आमा आवे छे पात्र निरूपन फागू कावे मों सामन नेता पौराणिक पात्रों नेज एना रच्चैताने नायक नाही का तरीके स्थान आपी होआनू दुआ मडे छे जो के वसंत्विला जिवा फागू मों आरिते पोराणिक पात्राने नायक नाइका तरीके श्थाना पामा आविन नती एटले आ बाबाते वसंत्विला सअपवादस रुप फागू कावे चें जेने तर फागुओं मों कृष्ण राधा अने जेन फागुओं मों नेमिनात राजी मती के स्थुर्ती बद्र कोशा ने नायक नायका तरीके स्थान आपामा आवी छें जोके केटलाग जैन फागुवामा पाचर्दी आचर्यो के जैन तीर्थोना महिमाने पन स्थान आपामा आवी छे गेय कावे स्वरूग फागुकावे गेय साहित्य स्वरूग छे एतले जेनी गेयताने अनुरूप छंद प्रविजवामा आवे छे मात्रा मेर छंदोज ए माटे वदारे अनुकूर रहा छे मुख्यत्वे रोडा अने दोहा जेवा छंद फागुमा मात्रा मेर छंद तरीके यो जाया छे फागु कावे जान्ज पखाज जेवा वादो साथे गवातू कावे स्वरूप तूर एटले स्वावाविक रितेज एमा वर्ण संगीत पर ध्यान अपातू आंतर प्रास नो प्रचूर उपियोग्यमा थयो आंतर यमक वालो दुहो ए पाचरती फागु कावे नो विशिष्ट लक्षन बनियो वसंत विलास नारी नी फाग अने हरी विलास मा आप्राकान अंतर यमक प्रास वाला दुहा आपड़ने प्राप्त थाई छें फागो मो दुहा चंद नी रचना फागु कावे स्वरूप जेम जेम लोक प्रिय बन्तु गयू तेम तेम पाचरती एनी छंदो रचना गान अने अर्बीनाईद ना प्रकान ने अनुरूप थतो तेवादारे संकूल अने संविश्ट्रित रचना बनी ए रासक आंदोला फागु आंतर यमक यूक्त दुहा अने अडईया मो रचाती थाई पाचरती फागु कावे मा संस्कूल उत्तनो पन स्वतंत्र जिते उप्योग धरेलो जुआ मले छें सोम सुन्दर सूरी क्रूत रंग सागर नेमी फागु मा दुहा नी वच्चे कविये एक कडी शार्दूल विक्रिदित छन्मा पन रची छें देव गणित क्रूत सुरंगा बीद नेमी फागुमा पन एना रचेताई शार्दुली विक्रिदी चन्द मा पन रचना करी छें हवे रस्नी रुपन रस्नी दृष्टिये फागु कावयमा सुरंगार उप्रन करून अने शांत रस्नी पन प्रसंगो चीत गुन्थणी जुवा मले छें जैन कवयो मा फागु कावयमा सुरंगार नो निरुपन थतु है छें परन्तु अंत्मों आ कवियो संयम नो गुण्द आवा विविद ग्रंथों नो उप्योग करीने आ वीडियो बनावेलो छे मित्रों संदर्प ग्रंथों अहीं जोईशको छो आप प्रस्तुत करतार डॉक्टर शभीरली जीवर्ट थेंक्यू पर वचिंग दिस वीडियो मित्रों आवा वद्दू वीडियो जोवा माटे मारी चैनले सब्स्राइब करो बेला इकन अबाव जेथी तमने तूरं नवा वीडियो मडि रह अने मारी चैनलने मुलाकात लो एनाव पर तमने गुद्राती साहित्य स्वरूपो अने एनिमेशन साथे कवियो न जीवन अने कवन परी चैनलने गुद्राती साहित्य ने लगतु तमाम माटेरियल अवेलेबल चैनलने थेंक्यू फर वाचिंग दिस वीडियो